संत परम हितकारी जैव पुर्ण बुर्षोत्म भगवान स्वामिनाराएं असंख्य जीवोन वात्यांतिक कल्यान करवा माटे आप्रुथ्वी उपर पदार्या अत्यांतिक कल्यान इटले भगवान शाश्वत सुखनों शाश्वत अनुभो चन्मने मरण आज जीवना माथे थी कायम माटे टड़ी जाए अने पोते भ्रम रूप ठाए अने भगवान शेवानों अधिकारी बने भगवान निया आतिशे दया छे आतिशे एक रूपा छे क्या जीवो छे तो एने आतरासमाथी मुक्त करे छे अने एज सिवाई मानस गमे तेटला पुर्णिना कर्मा करे पर न एनों पुर्णिया खुटे तेरे फरीवकत पाचो मृत्यु लोकु पर जन्मदारन करे छे क्षिने पुर्णिया मर्त्य लोकम विशन ती श्रीमत भगवत किता नी अंदर क्रश्न भगवान पो ते आवाद समझावे छे आभई दान के वाई अने आ सवती मोटा मोटू दान छे आवे एक कार्य नी अंदर यह मने घंः बदा संतो ने तैयार करिया जन्यकरी ने संतो घंः बदा मार्णशो सुदी पहुँची शके आवे भगवान स्वामी नारायन चे यहमनों परिचई करावी शके यहमनों योक करावी शके तो यह उखेवाई छे के बगवान स्वामी नारायने लगबग त्रण हजार सादू बनावेला एमा कोपाडानन स्वामी एपोते अती उचकोटी ना संत था आई थी बहुत दूर एप्रगट थाया ना था तोलडा गाम छे इडर नी पासे इडर थी 25 माईल दूर थाय 40-41 किलोमेटर नी दूरी उपर आ तोलडा गाम आवेलू छे ए नाना आता तेवक तेमनू नाम हतू खुशाल भट एमना पितानू नाम मोतीराम हतू अले एमना मातानू नाम कुशला देवी हतू चार वरस तेमनी उमर थाई तेवक तेमना पितावास एमने संस्कुत नो अभियास शरू कर्यो आले त्यार पची नचीक माई गाम छे नभोई एमना एक विद्वान प्रामण अता एमना पासे थी एमने वेदादीक शास्त्रों छे एनो अभियास कर्यो बहु तेजस्वी हता बहु बुदिशाडी हता एले तुंक गाला नी इंदर वेदादीक शास्त्रों नो एमने अभियास पुरो कर्यो आले पोता ना गाम नी दर एक पाटशाडा नी स्तापना करी तिया अंकल पन विद्यार थी हो ते संस्क्रुत नो अभियास करावता अले साथे साथे भगवान नु भजन भगवान नी भक्ति किर्टन एनी अंदर पन प्रेरित करता हता गोपाड़न स्वामी त्यार पचियमने सत्संग नो योग थाईचे कुशाल बटने अले पन एक गाम छे नजीक निदर वाडा सिनोर करीने अले एक गाम नी अंदर बे सत्संगी रेता ता मुरली धर अने काशी राम येमनो संपर्ग थो येमनो योग थो येमना थकी येमने सामडियो के पूर्ण पुर्षोत्त भगवान अजे मनुश्वरूप धारण करीने आवयाचे सहजानन स्वामिना रूपनी अंदर अले बहुत चमतकरीक येमनो जीवन छे अजे हजारोलोक येमना आश्रीत थाईला अचे येमने जे काई अनुभो होतो अले जे काई महिमा येमने सामडियो तो इबधी वातो येमने कुशाल भटने गरी एपो ते अत्यंत राजी थैया पुरुवना बहुत साउस्कारी हता भगवान ना धाम माथीज पो ते आ लोकनी अंदर एक काम करवा माटे आवेला हता पड़ा लोकनी द्रश्टी एमने भगवान नो महिमा आविरीते सामडियो अने बे सत्संगी भायो होता एमने भगवान स्वामिनाराइन छे एमनो प्राथमिक परी चाही छे एमने आपियो त्यार पचे एमना अंतर में उतकटी छा जागरत थे कि मारे भगवान स्वामिनाराइन दर्शन करवा छे हवे ये अरसानी अंदर नभोई गाम मा स्वामिनाराइन भगवान एक परमान सावेलाता सर्वेश्वरानन करी ने एमने ख्याला व्योतिया मलवामेट एमने गया अले मलील एमने विलनती करी कि मने आ स्वामिनारेन संप्रदाईनी अंदर प्रवेश आपो विधी एवी ओई चे कि जे कोई प्रथम वकत स्वामिनारेन संप्रदाईनी अंदर प्रवेश करे तो आपने संप्रदाईनी परिभाषा मा एवू कई है चे कि ये वर्तमान धारन करवानी विधी चे ये वर्तमान इमने धराव्या वर्तमान धराव्या नो अरते वो धाय के जमनाथनी अंदर पाणिना पांचछटी पा मुखे अले भगवान नी जे शर्णागतिनों मंत्र चे काणमाया पापकर्मयम्दूत पयादहम स्वामिनाराण शर्णम प्रपनोसमी सपातू माम आरू माटी चोरी अवेरी आपडे जीवन माथी होय तो त्याक करवा तो एक गोपाणन स्वामी कुशाल बट एबने सर्वेश्वरानन्द स्वामी पासे अ वर्तमान धारन कर्या अले अमना मनमाँ बहु जीच्छा ती गमेतेम करिना स्वामीनी साथे जुँ पगवान ना दर्शन करवा माटे उजाओ थोड़ा जीसो थाया अले डभाण जवाना आता डभाण माँ पगवान स्वामीनारेन उपस्तित अता अविराजमान आता यले एमनी साथेज ए प्रतम वकत त्या अंगल भगवानना दर्शन एमना डभाणनी अंदर थाई छे प्रतम दर्शन अने बद्धी पोतानी इंद्रियो पोतानो अलता करण करण अले पोतानों जीव समगर पड़े भगवान स्वामीनारेनी मुर्ति नी अंदर तदरूब थाई गयो ये जोड़ाई गया अत्यन त सूख न अनुभाव थायो समाधीनी अंदर पंजे सूख न अनुभाव ना एना करता विशेश अनुभव एवने भगवान स्वामिनार ना दर्शने करी ने थोयो अने तेया मनी पासे रहा ने विननती करी कि मने तमारी पासे कायम माटे राखो मने तमारी पासे रेवू छे तो ते वकते भगवान स्वामिनारे ने वात करी जारे समय आउशे तो ते वकते मुँँ तमने बोलावी लेश हवे पाचा जाही छे भगवान नी आगना थी ठोरडा गाम्मा मन तो आसकत थे गयो तो भगवान नी अंदर भगवान स्वय कोई विचारेमना मन्नी अंदर हताद नहीं अले भगवाने किदेलू के समय आऊशे तो ते वक्ते हुँ तमने बोलावी लईश एक वकद एक ब्रामन एक गाम्मा आव्या वाचित थे खबर पड़ी के गुजरात जवाना छे अले कदाज भगवान स्वामिनारेनों गुजरात निदर मने योग धाए एले ब्रामनी साथे पोते निगडी गया अले जारे विचरन करता करता एलोको जेतलपूर आव्या तो त्यांगल भगवान स्वामिनारेन छे पर रस्तानी अंदर ये भ्रामने बोधी बहु सेवा करी पाणी जोईतुए तो कुशाल बटने पाणी आपे भोजन्नी वेवस्ता करी आपे पग निंदर कांटा वागया तो पग माती कांटा पन गाढ़ी आपे अब अधी खूब सेवाओ करी अले जेतलपूर्णू पादारावियो तेरे तियोखते ये मने वाद करी कि हूँ स्नान वीती पतावी अले दिशाये जहू छून पची स्नान करी अले बगवान स्वामिनारना दर्शन करवा माटे हूँ आविश्त तमे तियांगल जाओ गाम मा जाई छे तपास करी खबर बड़ी कि बगवान स्वामिनारने यहां गळच्छे बगवान स्वामिनारने चुन अत्यांतर आजी थाया प्रसन थाया डबांडो जे अनुबो होतो ए पुनरावर्ती तियांगल थायो अले पचिये मने वात करी के रस्तानी इंदर एक ब्रामन मारी साथे आवेला ए ब्रामने मारी बहुत सेवा करी अले ब्रामन हजी सुथी आपना दर्शन करवां मेंटे आवया ना थी मने नवाई लागे जे क्या गया आशे तो रस्तानी इंदर जे बधी घटनाओ बने ली आती ए बधीज घटनाओ नी वात भगवान स्वामिनारे ने जारे करी त्यारे कुशाल बटने प्रतीती थाई क्या ब्रामन ना रूपमा साक्षाथ भगवान स्वामिनारे ने पोते जावेला अपी आविले महें घर मत ही तेड़ी गया पा संशावा फोजन या पा पड़ा पग माती छुक्पोगों सवामिनारी ना पते गड़ा पारे छाट ला था जीवन के वो चमतकारिक जीवनातु। नानपन ती चमतकारिक जीवनातु। ऐक प्रस्दंग वो थोएलो कि शामらजीनन नुग मंदिर और आगर तोलडा नी पासे। आ प्रसीद्ध मंदिर भे। आपने उद्धेपुर्ना रस्ताओ पर जी एटो रस्ताओ निदर शामलाजी मंदिर आवे, एज मंदिनो आप रसंग चे, अले ए मंदिर नाचे खरड़ाओ छे, खरड़ानी इंदर आप रसंग पाचो नोंधायलो छे. अले योगी जी महराज जारे शामलाजी मंदिर मा दर्शन करवा माटे गया ता तो ते वकते योगी जी महराज एमने आ खरडा छे जोएला अने खरडा नी इंदर आ प्रसंग जे वलेलो नी नौन पन करे लियाती के खुशाल भड साथे शामलाजी नी मूर्ती रोज रमबा माटे जाती हवे श्वयनारती पती जाए पड़दा पड़ी जाए अले पछी ये जो मूर्ती छे ये टोर्डा नी अंदर रमबा माटे जाए अले सवारे मंगडा अरती थाए मंगडा अरती पहला पाछी मूर्ती से पोतानुचे स्थान चे स्थान माविने पाछी याथावत तया अंगल प्रतिष्टी थाई जाई एक वक तेव प्रस्टंग थाय। पुझारी यह काइक काम पड़िय। पूजारी ने वेला उठवानू थो बीचे गाम जवूतू जा बाडू खोली हूँ मूर्ती ना मड़े लेकदम गबरें क्या मूर्ती गई क्या अगण ये मेने तो बुमाबूम करी हूँ कि बदा मांसो बेगा थे गया अने मांसो बेगा थे के थोड़ोग समई थेयो अने फरीवकत जारे ये बारना खोल्या तो ते वक्ते मूर्ती त्यांगड हती ले बदा मांसो ने शंका बड़ी गया पूजारी काई कपट करी हूँ अशे तपास करी एक जरियान वस्त्र एक गुम थाई गयलू ये बदा माते तम्या अश्वर्बोकर मचा वेलोचे पूजारी बधाई कि भाई में कश्व कईरू ना थी त्यार पचि मूर्ती माती अवाजावेओ मूर्ती माती अवाजावेओ कि पूजारी नो वाँ कन थी अले हुँ तो त्या आगल टोड़ानी इंदर कुशाल भट एले साथे उन रमवा जवुच उरोज अले त्या आगल नवेलानी इंदर जांजर पड़ेलूच रस्तामा मोड़ीने जरियान वस्त्रपण तमने मढशे माटे बुजारिन तमे मारो नहीं पचि त्या में आणजर मोखले चे अले सवारे जयरे कुशला देवी गर्मा सफाई करता ता नवेलानी इंदर जांजर जोयू त्यार एमने नवाहिलाग एमने पुछू क्या जांजर आवीू के विरिते तारे कुशल बटे वाद करी के जे व्यक्तिनू छे एना धनी अमना आउशे अने जांजर लई जाशे माटे तमे साच्वीने राखो अने जरियान वस्त्र छे ए पन प्राप्त थाई छे एले बाढ़ पन ती अजीतो भगवान स्वामिनारेण नो एमने योग थोयो नती त्यार थी एमना जीवन निंदर आवा घणामदा चमत करो बनेला विजो एक प्रसंग एवो बनेलो नजीकनी अंदर इडर गाम त्याना राजा आता अले राजा एक टेक्स करेलो ब्राहणों उपर वारिशिक त्रण रूप्या नो टेक्स अवे एवके त्रण रूप्या पन लोकों ने बहुँ भारे पड़ता यजमान वृत्ती करता हुए लोकों पई आपे बहु बहुत कैक पईसो आपे अवे इमा ती जो त्रण रूप्या वारिशिक ए राजा टेक्स ना लई जाए तो पोता नी पासे काई रे नी राजा न अवे फरियात करवा माटे बदा ब्रामानों वेगाती ने गया अपन राजा चे एड़े कोईनू सांबिडू नहीं प्रामानों मनमा विचाहर थे हुँ क्या आ चमतकारीक बाड़क छे ए बाड़क ने आपने साथे लई जीए अले पछी त्यांकर राजा ने फरिवकत वि बाड़क छे आवी ते विननती करता ता राजा ने हसु आवियू अमलदार होते एमने पण हसु आवियू एनन थेयू क्या भाड़क छे आवे एने अले नालोको आविया छे एमनों पण मानियू ने खुशाल बटके काई चिंता करता ने गामबार वाव छे आजे पन तमे अले पते गामब एडर ने अंदर जाव ने प्राशादिनी वाव छे ते आवियू पटे बेठा अले बेसी में किदो आपड़क भगवान नी मुरतीनु स्मरण करता करता चिंतवन करता करता बजन करिये जाले काई चिंता करवा जिवी नथी लोको सामेथी आवाव से ये भगवान निंदर एकागर करी दिदू अने त्रण दिवसुदी तिया अंगर पोते बेठा रहा आकेवादा योगी हाता ये टोड़ानी पासे जे डुंगरों चे डुंगरों नी गुफानी अंदर पोते योगा भ्यास नियमित पड़े करता हाता येमना माटे तो मुश्केल हतो नी पन विजा बतालों कोना बारा पड़े आएशे कन त्रण दिवसुदी कौन बेसी रहा है ये ब्रामनों ही मुझाता आएशे पन जेवी येमने या साधना शरू करी तिया अंकल राजा ना जाड़ा पेशाब बन थी गया अमलदार होता है ना पर जाड़ा पेशाब बन थी गया इटला बदा आकड़ा ही मुझा ही कबर पड़े नी जाड़ों थातो ना थी पेशाब थातो ना थी अवे जेले आपेशाब नी तकलिफ हो ने खबर पड़े आथ बहुँ मुश्केली भर्यू काम जे मुटराश ही जे नी अंदर यूरिन भेगू धयू हो है अने लेकड़ तू ना थाए इटली बदी मुझाण थाए अने मौड जे आत्रड़ा नी अंदर भरायो हो है ये ना पुन खुलासो थातो ना थाए ये पन बहुत अखलिफ थाए अने त्रण दिवस थाया पची कोई के वात करी के तमी पहलो खुशाल भट आवया था ए चमतकारिक बालग छे तमे एनु अपमान करे लू छे तमे एमनो द्रो करे लू छे माटे तमे एमनी पासे जाओ एमनी पासे जेने माफी मागो तो बची आमा तमने सारू थाशे राजा ने अमोलदारो ते आंगल आवया इध्यान नी अंदर बेठा आता चागरत थे आखबर पड़ी राजा आवया छे एवने वात करी मेरबानी करी नमारो अपराज जे थयो छे आप माफ करो अने आमा थी अमने मुक्त करो तकलिफ चे जाड़ा पिशाब थता नाथी अने बदा मुझुवण माचे त्रण दिवस्ती माट आमा थी निकाल थाए एवि तमे एक कृपा करो खुशाल बटे वात करी पहला टेक्स माफ करो अलो के बाई टेक्स माफ बस ते वक्ते वारतालाब गोणा बदो थायो अशे मनमा थायो अशे स्वाव वक्त माफ पना कूला सोतो करो अले पच्छी खुशाल बटे के दू एम नहीं तामभा पत्र उपर लखी दो कि यावज चंद्र दिवा करो ब्रामण उपर टेक्स लेवा मा नहीं आवे अले ते वक्ते तामभा पत्र उपर लखी दिदू सिक्का पन मराई गया अले पची को जाओ अले वांदूर नी आवे सारू थाशे अले राजा आता अमलदार हो अलता बदाने खुला असो आवे और बदाने शांती थाई ते वक्ते पन खबर पड़ी कि आ बाड़क सामान्य बाड़क नथी आ बाड़क एक चमतकार इक बाड़क छे तरीचो एक प्रस्टंगे वो बने लो टोड़ा गाम निंदर एक ब्रमचारी आवेला मंतरविद्या माँ बाड़क निपोण आता अले मंतरविद्याना आधार एक चमतकार गाम माँ बताऊता कोई पन भाई होई ए घरनी अंदर पोटे जाय अले ते अंगल शाली ग्राम मूखे शाली ग्राम मूखेने वाद करे काले तमरा गरें बोजन लेवा मेंटे आविश और रात रे पोते मंत्र विद्या एनी ताकाती शाली ग्राम पोता पासे खेंची ले पहला नवाई लगे शाली ग्राम गूम क्या थे गया और पजी खबर पड़े व्यक्ति पासे आवी गया चे दरे घर नींदर आवा चमत कार पोते बतावा लागया पड़ अभीमाने ने आविव एले बिचारा जे सामाने अव्यक्ति आता भगवार ना भगतो आता एन अपमान करिव एना तिरसकार करता था कुषाल बटना मनी दरेम थेगो कि आपड़े एने अपड़ा गरे बोलाविये पुता ना घर माइने बोलाविया बोलाविया वाद करी कि अमारे ती आंगल तम्हे आओ तमने भोजन नो आमंत्र अचे तम्हे यह भोजन कर जो शाली गराम मुकी ने गया अले पुता नी मं अंत्रविद्या अजुमाईश करी पर शफड़ता मड़ी नहीं तो पहला मानसना मन में तो कि आपने नालाशी थाशे एले तया अंगलती पोटे भागी गया अले पोटे निकड़ी गया अले फरियोखत गामनी अंदर पोटे देखाया नहीं आप रकाना चमत कारो तो भगव स्वामिनाराण मल्या अजी पोटे दीख्षा लिधी नाति ते ओखत नो प्रसंग बनेलो कि बगवाidas स्वामिनाराण साथे पोटे वीच्रण करता हता ते ओखते बगवान स्वामिनाराण जे के महाः भारतनो एक गरन्त अग्रंत भावनगर दियंदर एक ब्राह Ноन उ पा पड़ फरी वकत आ लोकनी द्रश्टी ये पड़ परमहुंस पासे बता शास्त्रों छे ये मनू पोते इश्रवण करता महाभारत पड़ फरी वकत वांचवानी इच्छा थे अचला माटे महाभारत लेवाँ माटे ये मने एक हरी बगत अहता लखी राम देरासरी करी ने ये वात करी तमें भावनगर जाओ अने भावनगर जी ने आप महाभारत नो जे गरंच ये गरंच अमे लियाओ हवे एमनी साथे ये पोते विजाएक हरी बगत अहता ये हरी बगत प्रागजी दवे एक जगनात पंडित करी ने अहता ए जगनात पंडित ने साथेली ने गया काण के ए जगनात पंडित ए पोते महाभारत नो गरंद जोए एने खबर पड़े कि आ महाभारत नो गरंद खरेकर ओरिजिनल गरंद छे कोई इक्षेपक गरंद तो नथी ए पंडित छे लखी राम देरासरी पंडित तो अता नी ए प तो तमें 300 रूपय आपो और तमने आ गरंथ आपीशू ये वात अमने करी और वात करें पछी व्यक्ति फरी गया ये ने कोई मारे तमने गरंथ आपो नथी मारे आ वीदिया वेच्वी नथी ये भुगवन स्वामिना रहने ये आ बेली साथे बीची वकत प्रागजी दवे ने मोकला कांट के प्रागजी दवे बहु वाचाड़ा था नेगोशियेट सारू करी शकता था वातपण सारी करी शकता था ये ये वने कोई तमें जाओ ये प्रागजी दवे गया यह मने पन समझाओ माटे प्रयत न करो पन पहला ये फरी वकत न पाड़ी यहले पची स्वामिनान बगवार नी द्रस्टी कि खुशाल बट उपर पड़ी यह मने कई तमे जाओ अले तमे जही ने गमे तेम करी ना गरंथ लियाओ यह कुशाल बट त्या अंगल गया अले त्या अंगल जही अले पची पेलाने विननति करी यह कई तमे इमने आपवोतो सारू येरे ना पाड़ी वो कोई संजोगो में तमने आ गरंथ नी आपू एटलूद नहीं पड़े मने कुशालबट नू अपमान पन करी ना क्यूं अले पोता ना निरडेनी अंदर पोते एकदम अडग राया अले कोई पन संजोगों मा तमने आपीश नहीं कुशालबट त्यां गड़े करी भकत अता श्रीमाडी जिना भाई करी ने एमना मकान नी अंदर पोते उत्रया अले त्यां अगर भगवान ने प्रात्ना करी खादा पिदा अगर बे त्रण दिवसुदी एक खुशालबट भगवान स्वामिना नू चिंत्वन करवा लागया कि महराच आप दया करो आप एब ब्रहामन मा प्रवेश करो तो आ काम तशेबा की काम नहीं थाए अले एमने की देलू कि आ गरंद लिधा हो अगर हुआई थी जवानों न थी एले ब्रहामन ना घरमा गया ये ब्रहामन ते वक्ते पुजा करता था पुजा नी इंदर बाडमुकुर्णी मूर्ती हाथी अले इमने सामे बेसी गया अले बेसी गया ने पहला ये ब्रहामन ने तो पुजा करूँ छू अले पुजा करया पचिक वाच्चीत करी शू अले मन मा तो न की जटू कि मारा गरंद आप पोज न थी पड़ ये बाडमुकुर्णी जे प्रतिमा हाथी ने ये फरी गई ये खुजाल बड़ तरफ फरी गई अले ब्रहामन न मन में तो कि मारे मुकवा मा के भूल थी ऐसे ले फरी अवकत गोठ वी ये मूर्ति ने पुदा नी सन्मूग करी अले सन्मूग करी थोड़ी कवार तीन पाची मूर्ति फरी गई तरफ ये खुजाल बड़ वाद करी तमे में महान नो अपमान करी थे अले महान नो तिरसकार करी थे आतिती सतकार करी नथी इटला माटे आप बने थे ये पो ते उबाद ही गया पगे लागया माफी मागी अले को आग्रहन तमे लई जाओ अले खरे खर्बू चमतकारी पुरुष्टियां गड़ावया छे एनो ख्याल एमने ते उखते आभी गयो चो कुशाल बड़ पोते आवा चमतकारी खता अले पची भगवन स्वामी नारणिमने दिख्षा आपे छे समत अडारसो ने चोसटनी साल कार्तिक नो महिनो अतो सुधपक्ष अतो अस्टमी नो दिवस अतो गरड़ा नी अंदर खुशाल बड़ने दिख्षा आपे छे अले दिख्षा आपे ने नाम पाड़े छे गोपाडा नंद अले पची भगवन आगना करी तमे वड़ोदरा रेजो मुटा बागे वड़ोदरा पोती ती आंकल रेता आखा वड़ोदरा विस्तार नी अंदर नाना मुटा व्यक्ति ओने पोता नी शक्ति थी सामर्ति थी पोता नी भग्ति थी यमने सत्संग करावयो अब बगवण स्वामी नारान में एमने छोडेला आता बहु विद्वान आता आगण में तमने उवाद करी गोपादा नन्स्वामी एमने उप्निशदो उपर भाष्य लखेलूँचे एमने श्रीमद भगवध गीता उपर पन भाष्य लखेलूचे अले ब्रह्म सुत्र उपर एमने टिका लखेली छे अले त्यार पची मुक्तानन स्वामी एना पर भाष्य करेलू छे एला अत्यंद विद्वान अता इस सामान्य नता अले तबे जो कोई मानस विद्वान होई एनु एने अभिमान आवे एनु एने घमंड आवे एन आमा जिगनास वृत्ती ना होई त्यार गोपाणन स्वामी नो अपड़े विचार करे तो गोपाणन स्वामी आवा विद्वान हता तो अपन जिगनास वृत्ती गोपाणन स्वामी मा हती अने पाच्या कोई विद्वान होय तो साधक ना होय पड़ गोपाडणन स्वामी एक साधक तरी के पण पोताना जीवननी अंदर विजाने परिणा मले तेवा बदा तरश्टान तो गोपाडणन स्वामे ना जीवन मा आपने जुआ मले छे वचनामरत मा एमने प्रश्टन पुछेला चे ए प्रश्टन आधर आपने खबर पड़ एमने जिगनासी वृत्ति नो पन ख्यालावे अने साथे साथे गोपाडानान स्वामी मा साधक पणु हतु एनो पन आपनी ख्यालावे कार्याडी प्रक्रणू चोथू वचनामरत चे ए वचनामरत नी अंदर गोपाडानान स्वामी ए पोते जे प्रश्टन पुछे छे ए तात्विक प्रश्टन चे कोई जिगनासु व्यक्ति होए अने वाजतावनेक प्रश्ण उद्भवे तिवो गोपडानन स्वामी प्रश्ण पूचे जे भगवदानन स्वामी ने स्वामी नान बगवदानने वाद करी संतो परस्पर प्रश्ण उत्तर करो इले गोपडाननन स्वामी आ तात्मिक प्रश्ण पूचे ओ क्या देहिनी अंदर जीवनु जान पणू केटलू समझू अने साक्षी नु जान पणू केटलू समझू आ शरीर छे ये शरीर निंद जान पणू छे ने आ शरीर जड छे येमा जान पणू छे तो जान पणू कौनू छे जीवनु छे के साक्षि नुचे साक्षि यह जलए बगवान बगवान तिया बेठा जे अंदर अंतरयामि रूपे तो तो हेमनू, कौनू समझे जो बगवध्धन स्वामि प्रयेत ना करे लगवधन स्वामि बभर जवाब आपीं शक्या नी बगवान स्वामिलारे ने वात करी के नक्थी शिखा परियंत बुद्धी चे शरीर मा व्यापीने रहेली चे अले बुद्धी नी अंदर जीव चे व्यापीने रहेलो चे जीवनी अंदर साक्षी रहेला चे एड़ले जीवना जान पणू एले केवे करीने बुद्धिनू पन जान पणू केवायू अले साक्षियमा रहा चे तो साक्षिना जान पणे केवे करीने जीवनू जान पणू केवायू आ स्वामिनान भगवाने जेवाब आपयो आनो भावार्शु आनो अर्षु थाए एनो अर्थ एटलोत थाए आ बुद्धी छे ने मायानू कारिया छे ए जड़ छे पणातमा छे चईतन्य तत्वा छे एना आधारे आ बुद्धी काम करे छे और जीव छे एपन परमात्मानी गिनान शक्ती परमात्मानी इच्छा शक्ती और परमात्मानी इजे क्रिया शक्ती एनो अवलंबन करिने जीव छे एनी अंतर आत्रों शक्ती न आपने दर्शाद थाई छे आनो भावार छे चो गोपाड़ान स्वामी जिगनासु हता परमानन स्वामी परमानन स्वामी न शक्ती जो ब्रमानन स्वामी इस सामन्यन उता ब्रमानन स्वामी पन विद्वान हता ब्रमानन स्वामी पन बवभुधिशाडी हता अवे ब्रमानन स्वामी ने जे प्रशन पुछे चे ने अध्यात्मिक महार्गनी अंदर कोई व्यक्ती चाले लो होई अनि ए व्यक्ति ने काम लागे अनि गमेद ए व्यक्ति ने काम लागे वो प्रश्णा अतो अनि भ्रह्मानन स्वामी छे तो भ्रह्मानन स्वामी ने पोते आप प्रश्ण पुछे छे कि क्यो पुरुष होई एले कि क्यो व्यक्ति होई एने देश, काल, क्रिया, संग एने करीने पन पोते पराभूने न पामे औने के वो व्यक्ति होई ए पराभूने पामे औने सामड़्यामा तो एवो आवियू छे कि भर्मा जी हता एने सरस्वती ने देखीने मोहत है पोता नी दिकरी हती एने देखी ने भ्रह्मा ने मोहत हयो जे भ्रह्मा याकी सुरुष्टी बनावेली छे जे भ्रह्मा है आपने बदा मौडल बेठा चे ने भ्रह्मा ही बनावेला चे अलग-अलग हवे एमनेत पोतानी दिकरी छे एने देखी ने मोहत हयो सामपदयामें वह आवे छे कि शीव fulfोजी मोहीनी सोरूप छे एले जोने मोहत श्रीमत भागवत नीनत राकु आख्यान आवे छे तो सामपदयामें वह आवे वावे अवात विचारी ने उत्तर कर जो Gopallanaan Swami, Brahmananaan Swami परस्ण कि पुछे चे के विचारी ने उत्तर कर जो प्राण बदा संकेलाइने भगवान ने विशे निमग ना खुई तो तुछ जेवो जीवो होई एपन पराबहुने न पामे अनि एमा जो जोड़ायो ना होई तो मोटा होई एपन पराबहुने पामे इस स्वामिनान भगवान पोते समझावे छे अनि श्रीमल भगवतन एक स्लोग केछे तत स्रुष्ट स्रुष्ट स्रुष्टेशू कोन्वा खंडित धीपुमान रुषीम नारायनम रूते योशिन मयेव माये या आनो भावार्त इटलोत थाई छे के भ्रह्मा जे मरिच्यादीक प्रजापती उत्पन करिया और कश्यपादीक प्रजापती उत्पन करिया एमने मनुष्ण मात्र उत्पन करया तो एली अंदर वो कयो व्यक्ति छे कि जे पोते आ जे नारी छे तो एले करिने मनुष्य एमा पराभव नह पामे एमा भो नह पामे भगवान सिवय कोई पुरुष्य नथी एश्रिमत भगवत नी अंदर भगवान स्वामिनारे ने उल्लेक करिने टांकिने आ समझायू तो एने विशेज निमगन रयो होई तो थाए आथ यूशू जो देशकाडा दीके करिने पराभव पामे आपने बदा सत्संग नी अंदर आविये छे तो सत्संग नी अंदर आपने पराभव आपने कोई दीवस ना पामे क्यारे बने तो आपने जो भगवान नी अंदर जोडाएला रहे तो पराभव ना थाए अले भगवान मती आपने जो बाहर निकडे तो आपने अवश्य चे ए परास्त थाईजे विचू वतनामरत छे लोयानू सोडमू वतनामरत तो ए वचनामरत नी अंदर पन एक स्वामिनान भगवान पोतेच प्रश्ण पूछेच स्वामिनान भगवाने प्रश्ण पूछेओ अने स्वामिनान भगवाने पोतेच वात करी के वासना छे ए जनी कुंठित थाई ना होई अने वासना जेनी निर्मोड थाई गवे न शू लक्षण छे हवे आप प्रश्न पुछो तो एनो जवाब पन एजारे अफावेओ नहीं तो तेव कदे श्रीजी महराज पोते एनो जवाब आपे छे कि येनी वासना कुंटित थाई ना होए एनी इंद्रियोनी वृत्ती विशाई नी तरद जुड़ाई जाए कि सारू रूप जोए तरद खेचाई जाए सारू शब्द सामड़े तरद खेचाई जाए सारू खावाणू पदार थोय तरद जीब छे तिया आगल खेचाई जाए सारू सुगन थोय तिया नाग चे तरद खेचाई जाए तो एनी वासना चे कुंटित थाई नती और विचार करे तो विचार करे ने ए वृती पाचि वड़ाऊ मेंटे प्रयतना करे तो अपन भूथी पाची वड़े नए और जैनी वासना कुंटित थेगी होए तो ए व्यक्ति जैनी इंद्रियों नी वृती तातकाडिक विशई मा जायी नी और थोड़ोग वीचार करे गई होए तो तरद पाची वड़ी आवे तो एनी वासना कुंटित थेगी केवाए जागरत नी अंदर आजी जगतना पंच विशयी चे एनो सुषूप्ति नी पेठे अभाव वरते अने सारा ने नर्सा पंच विशयी समान वरते अने पोचे गुणातित पने वरते तो समझू के एनी जे वासना चे ए निर्मोड थी गी हवे गोपादान स्वाइन परस्टना पूछेच महाराज वासना कुंटी तो थी गी होई पर निर्मोड केम थती नथी आजो गोपादान स्वाइन परस्टना पदी कबर पड़े ए साधक पनु बतावेचे काट के वासना निर्मोड करवाव माटे आपड़े आवेलाचे एना माटेज बगवादान स्वामिनाराण पदारेला एकेम थतू नथी एकेम जतू नथी तो ते वोगते बगवादान स्वामिनाराण जहोब आपेचे के धर्म, ज्ञान, वैरागियने भक्ती एमाच इटली कसर छे एकली वासना निरुमोड थती नथी आगोपादान स्वामि ए लोयानू तेर्मू अतनामरत और लोयानू सोड्मू अतनामरत एना वे प्रश्णो आपेडे जोया कार्याणी प्रक्रोणू दस्मू अतनामरत छे ए वचनामरत माँ कोई खान पान आपे बगवान ने थाड़ दरावे वस्तर अलंकार धरावे तो बगवान राजी ना थाई बगवान ने किदू राजी तो थाई पन बगवान ने अर्थे वस्तर अलंकार धरावता हो है ए धरावता धरावता पोते एमा आ सकता थी जाई अथवा बगवान ने थाल सारा सारा करता हो है ये थान करता करता पोता नी झीबनों इमा पोषन थतु है रस्ता इंदुनों पोषन थतु है तो माराज के मा विगना आवे इतला मैँटे सृजी माराज टब बता हूँ अब भर्मानन स्वाइउ कि तो पाचा भर्मानन स्वामी राजा दी राज गोड़ा ब्रह्मानन स्वाई के माहराज बिजो कोई उपाई खरो माहराज के ना तपे करी ने जराजी थाई आमे तमने चे उपाई बताई उने एज उपाई चे बिजो उपाई नथी आ वाद करी गोपाणन स्वामी ने आवे प्रस्ण थे हो अने गोपादान स्वाइं प्रस्टना पूछे जे महाराज तब करवानो मन नी अंदर इसक तो होए पड़ इमा विगना आवे तो क्यम करू तयारे स्वामिन आण बहगवाले वात करी जे व्यक्ती ने जे वात नो इसक होए एमा हजारो अंत्रायों आवे पड ए अंत्रायवनो रोक्यो रोकाई नहीं त्यारेज एनो इशक साचो केवाई एम करेने स्वामिन नान भगवान पोतान उद्रस्टान था पेज अम्या सचसंग मावया रामानन स्वामिने मढया अमने इक्वी स्वरस थेया आए एक्वी स्वरस नी अंदर अनन्द भातना वस्त्र अलंकार तदा खान पाना दिक एने करेने सेवा करना रा अनन्द भक्त अमने मढया पन अमारू मन कोई पन पदातरी अंदर लोभायू नथी कारण के अमने त्याग नोज इशक छे श्रशी महराजे पोतानी वाद करी दी एक्वी स्वरस थाया अले एक्वी स्वरस मा सामे धगला थाया वस्त्रो ना धगला, खान पान ना धगला, सन्मान ना धगला महल मेलातू ना धगला पर महराजे कि दू कोई पदार्त मा अमारू मन लोभायू नथी कारण कि अमने त्याग नोच इशक छे आवात यह मने करी हवे जो गोपाडान स्वामी पंडित पन अता है साथक पन अता है हवे क्यो प्रश्ण पूछे यह मा जिगनासा पन छे साधनानी वाद पन छे बहुत भूत प्रश्ण छे यह मने नव ही लागे चे के शास्त्र नी अंदर तो भगवान नो महीमा लग्यो चे कोई पन तमे शास्त्र माँ चो तो शास्त्र माँ भगवान नो महीमा चे अले मध्यकार ना बदा कवी हो थी गया तो स्वामिनान भगवान पहला थी गया था तेनी दर पंकट बोदो महिमा चे सुर्दाज जी चे एफो ते वात लगे चे एक चंदनी अंदर शेश गणेश महेश दिनेश सुरेश सहू जाई निरंतर गावई जाई अनादी अनन्त अखंड अचेद अभेद सुवेद बतावई नारद सोशुक व्यार सरटेई तोही पुनी पार न पावई ताही आईर की चोहरी अचचिया को चाचपर नाच नचावई सुर्दाज जी केचे एफ समझावेचे भगवान नुम शेश गणेश महेश दिनेश सुरेश सुरेश सुहू जाई निरंतर गावई अब ताह देवतावन नुम वर्णन करिऊ शेश ची, गडेश ची, महेश दिनेश सुरेश इंदर अब बदा लोको जाई ही निरंतर गावई हमेश भगवान नुम गुणगान करेच जाई अनादी अननत अखंड अचेद अभेद सु वेद बतावई बतावई करश्ना भगवान ने चाच उपर नाच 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 करीं पक्तिती बगवान पोते वश्ती जाई छे के वान उश्व आव बदू वर्ण तो अपार छे वेद नी अंदर छे उपनिषद नी अंदर छे अवधा भकत कवियो छे एड़ी रचनाओ छे ए रचनाओ नी अदर बदू वर्ण भगवान नू करिऊ छे तो परन पंडितो भागवतमा किदू, दर्शना देव सादवह, सादूना दर्शन मात्रती कलियान चाटलो महिमा छे, सामनेमा नाती, मोक्ष द्वार मपावृतम, ए मोक्ष नु द्वार छे, एम आत्मभुधी करता नाती, ए पशू छे, गोखर जेवा छे, गदेडा जेवा छे, एव वडन क करियो, और किटलो सत्संग नो महिमा किदो, जबर जस महिमा किदो, ना रोधयती माम योगो, ना सांक्यम धर्म एवच, ना स्वाध्या इस्तपस्तियागो, नेश्टा पूर्तम न दक्षिना, वरतानी अगनस चंदांसी, तिर्थानी नियमा यमाह, यथा वरुंदे सत्सं सर्व संगापहो हcor ohimam. पुन के महिमा नदी समझा तो, आतो प्रेक्टिकल प्रस्वंग बने लाचा, योगीजी माहराज मुंबई मा अता, अले योगीजी माहराज, किश्वर बाई दवे ना घरे उत्रे ला, त्रणचार दिवस माटे, अले एक बहुज मुटा शास्त्री अता, काशी थी आवेला आता, अले एक व्यक्ति विद्वान, एक व्यक्ति ए इंग्लिश नी अंदर, त्रणचार पुस्तों को लखेला भगवान ना अस्तित्व विशे, त्यां बदारी भोग तो बेठा था थोड़ा गणा, संतो बेठा था वात करी, एक तमें काई प्रवर्चन करो, यह ने उबा तेने वात करी, बगवान कहा है, बगवान किसने देखाया, ते लख्यू सुतों बची, अब तु लखान करी, लखान पटी कोणा माटे, बीजा माटे, लखे चे कोणा माटे, असर था थी नती, तबेठो चें, तबेठो, शीरो बनावे, तबेठा ने चोटे थन्हीं, कशी असर था था थे नी, काई करता काई नी, केट्लो शीरो बनावी दे, हजार मन शीरो बनावे, पने ने काई चोटे नी, इम आऊँ छे गोपणानन स्वामी ने बहु नवाई लागी गोपणानन स्वामी आ प्रश्चन पूछेो गोपणानन स्वामी कयो क्या आबदा छे शास्त्री छे पंडी छे एलोको आबदा शास्त्रों नो अब्यास करेचे जे मां भगवान ने संतनों महीमा लग्यों चे छता पण आ भगवान ने संतनों महीमा कें समझातो नथी तो ते वकत स्वामिनान भगवान वात करे चे वांचन करे चे आ बदू करे चे पड़ भगवान नो आशरो नथी ए भगवान नो आशरो नथी एटला माटे कामक्रुदादिक दोशे एना जीवने हर्वी नाख्यों चे एनो पराभव करी नाख्यों चे एना थी टड़िया नथी एटला माटे एमने उधाई चे के जिम अमारा दोशो टड़िया नथी ने टड़ता नथी एवरी त्या भगवान केवाई चे अन्या मोटा संत केवाई चे पड़ एमनाया दोष तड़ता नहीं होई ए दोष एमाँ परिठाई चे एने करिने एने भगवान ने संतनों महिमा समझातो नथी आविरी ते गोपादान स्वाइं घणाबदा प्रस्णो वचनामरतिन दर पूछेला चे झेफ्माँ थोड़ादाग प्रस्णो थे एप्रस्णो नामिए तमने वाध करिए ए बहु anthrop Deutschland वीधवान अता अले स्वामिनान भगवान नी पासे ब्रमानन स्वामी अता मावो भगत अता गोपालानन स्वामी अता अले हमने प्रश्ण पूछेो स्वामिनान भगवाने कि मानी लो तमने बीजो जन्म भगवान आपे तो तमें कई इचा राको कोना घरे जन्म लेओ ब्रह्मानन स्वामी के दू महाराज मो तो राजा नत्या जन्मलो उन राजा थाओ के भगवान नू भजन बदाने पराने करावडाओ ना करे ने डंडू बगवान नू भजन करे महाराज हस्या पशे गोपादान स्वामी ने पूछु के सौमी तमे कोना घरे जन्मलो गोपड़ा निसुए कि महाराज कोई अत्यांद गरीब ब्रामन होए यहने त्या हुँ जन्मलो यह मान भीक मागी ने पूरु करतो है यह भी व्यक्तिने पासे हुँ जन्मलो कें कें गोपाड़ान स्वामी के संसार त्याग करता वाहरनों लागे कोई नडेद नहीं कोई नडेद नहीं काई जो कि मारूपुरू थटू नदी मारा धिकराण अमारे क्या पूरू करू एना काथा जतो बले जाए और बले थाई जाई और बगवान नू भजन करे विनन्दी करी कि आउ तमने धोत्य आपूज तमने अंगिकार करो हवे स्वामिना न भगवान न आगना बवस पष्ट हाती कि तमारे अवस्त्र पहरवा पड़ के वा वस्त्र जरियानी वस्त्र न पहरवा हवे आज ये धोत्य आपेल पड़क थे आपाड़ न पहरवा पहला आगरम भग अतो अने गोपड़न सची के क्या सुधी परू कि स्वामि जासुधी फाटे नि त्या सुधी पर आटमारें स्वामि के येम आटो योगी है ता ते विडिते धोत्य परू तड़ा-तड अनि धोतियु पेरी ने बेठान त्याज फाटी गळू गोपड़ान स्वामिन जीवन नी अंदर आवाताती तो त्यानो प्रस्तंग तो एक दिवस्त नो थोए मानस रोज खाई छे गोपड़ान स्वामिन शरीर कुरूश अतू गोपड़ान स्वामिन पात्वड़ा आता पर तो एक गोपड़ान स्वामिन जीवन जीवन ताखाता अले ते ओकते स्वामिन नान भगवान अबधी वातो प्रवरता वेली अती अले स्वामिन नान भगवान धाम मा गया पचिनी आवाच्छे एमने चालू राखिया शे एले पची हरी बोग्तो जारे आपे जारे गोपडाण स्वामी पोताना भागनु जे गी होई अगनी देवताने होमिदे आले पोते अंगी कार करे नहीं गुडाधितानन स्वामी ने आ वातनी कहबर पड़ी तो गुडादितानन स्वामी गोपादानन स्वामी माटे जाते रसोई बनावी और रसोई बनावी ने रोटली बनावी एमा घी लगाड़ी और घी लगाड़ी ने गोपादानन स्वामी ने आपी जो बिजा कोई आपी हो तो गोपड़ान स्वामी स्विकार करत नहीं एबने गुड़ादितानन स्वामी नो महीमा हातो क्या गुड़ादितानन स्वामी सामानिय संत नथी आ ओडिनरी संत नथी आ एक्स्ट्रा ओडिनरी सं छे आ एबने आपेलू छे तो एनो तो के अनादर थाई नी अले स्विकार एबने करी। स्वामी बहुँ प्रेम्ती आपी कि तमारी तबेज सारी न थी आरी ते तो तमें अंगीकार करो तो सारू एबने एक हाधी खरी पची हाथ जोड़या अले गुड़ादी ता ने न स्वामी न रिकितू के स्वामी हवे त्याग वही रगनी बातों तमें कर जो माराती त्याग वही रगनी बातों नहीं थाई पचा एबने प्रामानी गता एले एमना जीवरनी इंदर आवाद पन वनाए लिये थी साथे साथे तमें जो तो गुपादानन स्वामी न जीवन मा त्याग वही रगनी वोके त्याग वही रगनी अभिमान आवे पड़ एमना जीवन मा अभिमान पड़नो तू इह क्यारे खबर पड़े अपमान थाई ने तो गोपड़ानन स्वामी ना जीवन मा अभिमान न थी तो गोपड़ानन स्वामी ना जीवन मा इवा प्रसोंगों बनी गया कि जारे गोपड़ानन स्वामी एमनी सिध्धियो कोई के जोई होई गोपड़ानन स्वामी पासे घणां बदा अरी बोई तो आवने बेस्ता और कतावर्ता सांबलता होई एमनी विदुवत्ताना पारखा ठायला होई और स्वभाविक पंडे कोई व्यक्तिने इर्षा उद्पन थाए अने ए इर्षाने कारणे, द्वेशने कारणे, गोपाणनन स्वामी ने जोड़ी हती, तो जोड़ी नी अंदर तो सुओए संतों नी जोड़ी मा पुजा होए, एन उधोती हुखः, गातरी हुखः, स्वामी ना ने भगवान नी चर्नार्विन नी जोड़, जे मंडरणदा पुस्तक पुष्ट कोपड़ानन स्वामी विद्वान अता इतला माते ए जोडिनी अंदर देवता ओनाख्या चैने करें बड़ीने भसम थे जाए आशाही थी ना क्यो गुड़ातितानन स्वामी तेवक्ते हाजर अता कोपड़ानन स्वामी ना मन मा कोई दोष थायो निकोने करिव अशे शू करिव अशे थामाते करिव अशे मुथ यह नूगाए बगाड तो नधी अबधा कोई वीचारो गुपड़ानन स्वामी ना मन निंदर आव्या नही कारण के मैंने गनान पचावेल हो तू विजो एक मोटो प्रसंग वो बनी गयो वड़ताल मा स्वामिनारेन भगवार ना भत्रिजा रगुविर जी महाराज अता ए रगुविर जी महाराज आदी आचारी हाता एमना मूटा भाई गोपाड जी करीन हाता हावे प्रसंग वो थो केटलाक नी चड़वनी थी आग गोपाड जी रगुविर जी महाराज ना कयामा रेतानो ता रगुविर जी महाराज क्याम करवान गोपाड जी ना करे एकाई जुदुच करे मनमा विचाराने बहु उद्वेक थाईगव कोने केव कोपाडण स्वामी ने वाद करी के स्वामी आप प्रस्ना अचे कोपाडण से के सारू यामना शीश्य ताई केशव जीवन दास करी ने एक केशव जीवन दास ने कोपाडण स्वामी समाधी मा मोक लिया और जी जीवा समाधी नी अंदर गया शुची मारा तो साक्षात प्रवेश्ट है हरी भोग तो बेटा हो है तो हरी भोग तो ना मन नी वातो चाहर नी अंदर केशव जिव अंदास बोलवा ला गया संतो ना मन नी अंदर जी विचारो होता इविचारो नी वातो पन करवा ला गया यह किट लग देश स्वान कर नो निहां लुट काया निए शुटा शुटा और आपने जायर ने भुटा बड़े थे आपने शुटा अपने धर खरे ऐना मुणी यंदर इन दर और और अपने थपको अपो पर गोपाड़ानन स्वामिन ठपको आपे कौन स्वामिनान भगवान जारे धाम मा गया ते आरे स्वामिनान भगवान बर्ने देश ना मोटे रा गोपाड़ानन स्वामिने करी ने गया था ते गोपाड़ानन स्वामिन ठपको आपे कौन थोड़ा पेरावा, भगवा लूगड़ा काड़ी नाखे, यह जग्या थोड़ा पेरावा, बहु मुटू अपमान के वाए, आज भोल काई नहीं, रोगुर्जी माहराद ने राची राकवा माटे, एमनी उपादी टाड़वा माटे, गोपड़ानन स्वामी चमतकार बताव इना फ़र्ड रूपे आवो आखु तंत्र गोठवाई हूँ, अवे यह गोठवाई तर एक वेमाना सितो थाई नहीं, तो वड़तालनी अंदर भगवदानन स्वामी हता, इने चंड़ो पाड़े लो, एमनी साथे नित्यानन स्वामी ने पन भेड़वेला, एमनी साथे प वायू थी उपड़ी, अने ठेट जुनागड सुधी पहुँची, अने जुनागड गुड़ादितानन स्वामी ना कान उपर आजारे वात आवी, तारे गुड़ादितानन स्वामी ने ए वर्षे वड़ताल जवानो वारो नोतो, पन गुड़ादितानन स्वामी ए पोते तियांकल वड़ताल गया, और वड़ताल जीने ठाकूजेना दर्शन करेया, दर्शन करें रगुर्जी महाराद ने मढ़या, रगुर्जी महाराद ने वात करी कि आमे सामधियू छेनू केम छे, कि स्वामी आमा हूं काहीं करी शकुएम न थी, आ भेखे, उपदी, उपदे करी कि अभेखु ने महारम नाथी, पचाफ़ शकुएम ना थी, आ कुन्य थैनन्साद ने थे सारू, अर रगुर्जी मराज बात क्यैजां नित्यांन्न स्वामी ने मलो, नित्यांनसवी स्वामी घुश्ती गया, नित्यांनसवी का अपाले जलदो दो ने वादाल भख्तम कि तमारे आवरिष आवानो वारो नो तो, और अचीन थे वरसाद नी वारडी क्या थी आवी। त्यारे गुणादिदानन स्वामी बोल्या कि आजे गोपादनन स्वामी नू अपमान करवानो ठाथ रचियो चे रेटला मैट वावे वचू। स्वामी आ अपमान मुटान उथाई ठीक नहीं आ बरोबर नथी ओला देश ना मानसों ने बोलावी ने एम ना थकी अपमान कराऊ धड़ी ना खमाई शोक ना खमाई अले जो गोपाणन स्वामी उदास थाशे अपमान थी तो राकना हंला फूटी जाशे माटे ठीक नथी बरोबर नथी नित्यानन स्वामी ने लागियू आ बराबर चे वाद साची छे नित्यानन स्वामी एकाई के स्वामी आमा मने कोई अगर न थी और पवित्रानन स्वामी स्वामी के स्वामी तमने शुव लागे पवित्रानन स्वामी कि अगुणादितानन स्वामी बोले ची ठीक छे ए दिश्णावीन अपमान करिमा आपडू हीनु देखाए आपडू खर पर नित्यानन स्वामी किदू भगवधानन बवफ अफड़ होचे तम्हे हमने मढड जो अनि नित्याननन स्वामी करू सभामा नहीं आउ अनि सभामा आवीश्ट हो लेना बेशी जेश बद और ने खबर हे जारे मारा हाथमा लेनामा आभ लेश्ट होई पातरी औने स्वामी ए पग थी ए धाबली चे ने फैंकी दिती गुणातितानन स्वामी पहला बोल्या जोगी कें रूठ्या भगधानन बोल्या कि जोगी कें रूठ्या जारे गुणातितानन स्वामी के आशूता मेले इन बैठा चो गुपादान से न अपमान करवा त्यारे कि थे धिदू के स्वामी एतो करूज पडशे है। एक करूज पडशे करनके गोपादानन स्वामी ये बताने खुटा करी दिधा। और श्वामी नारणी ने भूथ ठेरवए है जहू थयू थे। तबर गुणाफटानन स्वामी भाव मा विगया तमे समझता नहीं। कि गुपादानन स्वामी एकला ची याद राग चो अहीं तू मोटे रोचू, अक्षरदामा हूँ मोटे रोचू, तोने तड़के उभो राखिष्ट। पहला भणेला ता बगवदानन, बगवदानन दे वात करी कि अक्षरदामा तड़को चे तारा माटे अने था करतूम शक्ति माहराज वापरिन नो उभो कर से जा पच्छी जोयू के स्वामी खरे खरा आतो अवीगाद भाव माँ अने जोगी छे आतो सामानिय छेद नी हा जुड़या स्वामी आप राजी के विरिते थाओ राजी तमे काले सभाम नहीं आओ था कानके तमारी प्रकुरूती एवीचे ने तमे आओ शो ने बोलिया वगर रेवाशेद नी मड़े तमे आताजनी सभामा, सार्व नहीं आओ अब दू पत्युम पच makers गोपादानन्स्वामी पसे गया गोपादानन्स्वामी स्वामी प्रसंड लिए बाओ राजी था अने अक्की वाहत करी क्यो प्रसंग सभाओ अथ्यंत प्रसंड थाया मनी यंदर जो गुडातितानान स्वामी सिवाई ते वखते आखा खिल स्वामिनारा इन संप्रदायनी अंदर को येवा संत नता कि चे आ उपादीने शमावी शके अले उपादी शमावी अले बिजेदी सभानिंदरा को प्रसंग बन्यों गुडादिता नंस्वामे को प्रसंग डाइवर्ड करी दिदो अले आगल घडी बदी लांबी आओ प्रसंग चे ये मोटीवाच चे एनी विगत आपड़े अमना करता नाती पन केवानु शुके आउ उपादिनी अंदर गुपाड़ा नंस्वामी शांता था अवड़ु मड़ु अपमान तो यादराग जो शीजी महराज चे व्यक्ति ने बन्ने देशना मोटे रा कर्या होई अवड़ ए व्यक्ति ने महराज ना गया पची आप रकारनू एक तंतर रचाए और ए तंतर ने इंदर पन जारे खबर पड़े कि जारे बहु मोटा संतो बहु मोटी कक्षाना संतो हवे ए संतोने पन वातो करी करी ने भोड़वी औने इनी साथे सहकार आपा माडे तैयर कर्या होई तो ते हो कते गोपादानिन स्वामी ना अंतर नी इंदर केटल बुदो कलेश उत्पन थाओ जोई पर गोपादान स्वामी ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो नहीं। पर गोपादान स्वामी ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो नहीं। पर गोपादान स्वामी ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो नहीं। पर गोपादान स्वामी ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो नहीं। पर गोपादान स्वामी ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो नहीं। एकवादान स्वामी ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो ना जीवन मा कलेश उत्पन थयो नहीं। अले गोपाड़ानसाई खरे करे वा समर तता महाराद ने आशिर्वात गृपाती चुन्ना करनुचारे मंदीर तेयार थतु तो ते ओकतमा प्रसंग छे अले एमा कोठला सुधी प्लीन सुधी कामावी गयुतु नागरवास बाजुमा हातो इलोकोन बहु विरोध अले नाग पत्र लग्यो के तमे तो वडोद्रमा जीने बेठा जो अने या अगल तो स्वामिनार ना मूंडियाओ एटली जडप्ती मंदीर करेशे अने जोचोता मां मंदीर पुरू तेयाशे अने पछी आपने शू करशू एची वो कागल मढ़ियो रंगिल्दास ना मनमा विचार कि आपड़ा मंदीर ने जमिन दोस्त करी नाखे एटली अने लग्यो पत्र कांकरी कांकरी आ तोडी अने कालवा नदी निंदर मूं पदरावी देश नागरो बदा राजी थेया रूप शंकर किकानी एपन नागर एमने आवाद सामिली एनंतर मा दूख थेयू तातकाडिक मंदीर में आविया प्रमानन स्वामे ने और संतो ने वाद करी लोका कान मनमा बन दूख थेयू गुपड़ानन स्वामी की तोच्ह जीव रंगिल दास के वाई शिती प्रमाने करता हरता शिती मारा दे शिती मारा दी मर्झी अगर एक सुह पानुडुदूप अक रहला वी उपर निकड़े हो चे आवा माटे ने खरेकर प्यलू जा काम करवाना चे अले गुपादान स्वामी ते वक्ते पुझा मा बेठा ता अले तया अगल अरिकिष्ण महारादी मुर्ती अथी अले मुर्ती उपर तूलसी ना मांजर चड़ा उता ता ठाकोजी नी मुर्ती उपर अले ते हो खते प्रहानन स्वामी आवया संतो पन आवया के तमे स्वामी हम शांतिती पुझा करो चो पन पहलो निकड़े हो चे तो गुपादान स्वामी के आ तूलसी ना मांजर भगवार नी मुर्ती उपर चड़ा गाने के अटली सेल आई थी अया मंदीर उपर कड़ा चड़ी जासे बस अटली सेल आई थी चड़ी जासे तर ब्रहानन स्वामी के स्वामी तमे तौम बोलो चो पन आउचे तो कैं करो एले गोपादान स्वामी पोतानी बगल मती एक वाल तोड़ियो और वाल तोड़ियो और वाल तोड़ियो नाक्यो आतारो रंगिल दास अले जो गोपादान स्वामी या नाखियो त्या मारती गोडी उपर इपलो आउतो तो अने हात्मा बर्ची अती अने बर्ची पेटनी अंदर गुसी गई अले इवेक्ती तिया अंगल मरी गया अने या सन्मान करवा माटे किटनू कलश कर गयू थू राजाय मानसों ने मोखले आत गोपादान स्वामी के इते दियोस्ते जो मरे लो जोतो तो इजाती निकड़े वड़ो दरा थी तियार दी जैने उमरे लो जोतो तो अवी सामर्ती इस सामर्ती अती अलोकिक सामर्ती गोपादान स्वामी मालती एक ओकत गोपादान स्वामी वीचरन करता करता बोटात पद वाद लागया शरी दबाहुता दबाउता गोपाणान स्वामी ने उंगावी गई रातर एक्डम जागया साधुने पूछिव के साधुराम तमें क्या अर्थी पकदाबो छो के स्वामी आपावया अले सुवा मते आवेला त्या अर्थी मा पकदाबा उचो तो ते वकते गो एकदम टाड़क टाड़क तेगी, शांती थेगी, मनना बदा वीचारो एकदम शांत थे गया, ये वा समर्त था, पूर्व जनम नुपन पोते बदू जानता था, एक बाई अता, गोपादा नन स्वामी कि दू, के भाई, मजा माचो के हाँ, बहु मजा माचे, परिवार में क जगड़ा न थी, कोई जगड़ा न थी, अरे दिकरानी वह तो एकली बदी अध्भूत चे, के एना पेटे जनम लिदो हो एने, ये वू लागेचे, गोपादा नन स्वामी के माड़ाने वास्तना के भी बंदाईचे, दिकरानी वह ना पेटे जनम लेओ, एकली एवी सारी बंदादे जनम लेओ, और न थी, के एना ऄकली बंदाईचे, पर जनम हो एकली उने, गोपादा ननस्वामी पासी विदन्ती करी, के आध्षोवा हो एना धुड़ातो जै पर जनम लेओ जनम लेओ, आध्षोवामी सारी, गोपासी भी बंदादे पूरूः जनम लेओ पर गोपड़ानन स्वामी ना बहु गोटा काम एक काम ये अतु के जहमचे भगवान स्वामी नारण्यमने महीमा समझावयो विचु मोटू काम गुणातितानन स्वामी ना जहमचे महीमा समझावयो आ बहु गोटा काम थाया आत्यांतिक कल्यान माटे आभे वस्तुनी जरूर चे अक्षरने पुर्शोत्तम महराजे वाद करी के ब्रह्मरूप तेने भगवान नी उपासना करवी एना माटे ब्रह्मरूप संतनी जरूर पडे ने ब्रह्मरूप्तेने बगवान नी उपासना करो तेना माड़े जरूर पड़े अले उपासना जेनी करवानी चे अनो पन महिमा जेम चेम समझाओ जो ये तो येमने बगवान स्वामी नाननो महिमा जेम चेम समझाओ जेम चेम समझाओ गरदानी अंदर एक प्रसंग वो बनी गयो के गरदानी अंदर जलजन न उच्छाव तो अने पालखी लेने जाए बगवानी मुर्ती लेने नदीमा जवानु होई ते बदा उपड़ा जोईतना नन स्वामी मोटा रामा नन स्वामी न वकतना सादू एना मन में थोई बदा निकड़ी गया एमने सेज अपमान जेव लागयो मने कोई आमंत्रा न आपयो नहीं पन बालमुकुंदानन स्वामी अता गोपादानन स्वामी न शिश्य अता अवे एने जोईव के आ स्वामी ने थोड़ुक दूख लागयो छे वो विवेकी अता इस सामान न था एक गोपादानन स्वामी थोड़ुक एमने समझण के वी जायली में तमने रंगिल दास्तों प्रसंग की दो तो ते वक्ते बालमुकुंदानन स्वामी जुनागड मा हाता औने कोई के वात करी के बता फफ़डी गया स्वामी तमने काई थतू न थी ते वक्ते बालमुकुंदानन स्वामी बोलिया बीजा बदा तो बेला पथरा एक पोता ना हईया उपर खड़केशे औने हूं तो हईया नींदर शीजी मारत न मूर्ती राके ने बैटोचू अने बदा बेला तो बाहर राखू छू एवी समझण तो एमने थी एले एमने चोते नानन स्वामी ने जोया एने थो यू क्या गड़बड थाईचे एले रोकाई गया अने कहू के स्वामी क्या आप केम गया ने थी क्या बदा लोको जता रहाचे बदी वाद थाई अशे एन आना आता अने एमने चोते नानन स्वामी ने वाद करे स्वामी आपने मान माटे सादू थाईआएचे अले चोक रहा तने आगदान कोने आप्यो एक भी मारा गुरू गोपादा नानन स्वामी sûr कि मारी पासे मोकल जे अधो prueba Satguru हाथा Gopadhan Swami उभर में आना आथा बेठा गाद यू पर वेठा Gopadhan Swami है निछे बेठा Gopadhan Swami स्वाम्नान भगवाना MHीमानी बदि वातोगारी बटव गमी को अधोन स्वामिना राइम इसे तमें जनी पासे रोचो पतानासवाचा के स्वामिनान भगवान पासे बदा हरी बोग तो पदार था पे तो जम ओक्ट्रोई नाकूए ने कस्टम इमिग्रेशन आवे ने ते कस्टम मा आपड़े माल चेक था है रोकाई एम चैतनानन स्वामी से ने ये माल बुदो रोकता है इमने जिये गम में राके पछी बदो वदेलो स्वामिनान भगवान नापे इवाल था विचार करो अवे इमनी पासे बात करवान नियती इस समझे वो स्वामिना रहिन कौन छे बहु राजी था काले फरी हो का दाऊ जो बनने आसंसर का राके उंचा इमान बहु राजी था पचे प voting इह बोला आगे इप रीजेदिसे पुते निचे बेशी गया गोपादान स्वामिना उपर बेशाद्या गोपादान स्वामिना ड़ाजी बहु आतो करी जिवमा निश्ता बेठी आतो सरो परी चे रो आतार ना उतारी ये रामकृष्णादी का उतारना कारण चे एमा तीज बदा उतार उत्पन थाया चे अने एमा लीन थवाना चे आप ती वातों सामडी बहु राजी थी गया आले पछी भगवान पासे जटनान स्वामी प्रातना करता के बार वरस गुरु रहो बार वरस सद्गुरु रहो पंड साधु तो हूँ आजे थायो चुँ माडे हे महाराज तमारा साधु ओड़काएवा नती तमारा साधु मने ओड़काव जो आ वात एमने करी एमना जीवनी अंदर शिजी महाराज सरोपरी भगवान चे आ वात नी द्रड़ता करावी मैगणी ना दरबार मान सिंग एने समाधी करावी ने कथावारता करी शिजी महाराज सरोपरी भगवान चे ए वात नी द्रड़ता एमने पन करी स्वामिन और भगवा ने सपना मा दर्शल देने घयू कि तमे जहम चे मारो मही मा जानो चो केम प्रवर्तावता ना थी अले तमे चो आवात नहीं करो जहम चेम तो हजार वरस पची पन तमारे ज आवात करवानी चे एटले पची गोपाणानन स्वामी उम्रेट नी अल्दर रगुर्जी मारात नी उपस्तिती मा अखणानन भ्रमचारी नी उपस्तिती मा मोटा मोटा सद्गुरू, संतो नी उपस्तिती मा, हरी भोक्तो नी उपस्तिती मा जेम जेम वातों करी अखंदानन ब्रमचारी न जाड़ा थी गया ए पची नहीं वात आ वात थी जाड़ा थी गया रगुर जी महाराज ने वात नी खबर पड़ी रगुर जी महाराज ये मनी पासे आवया अने रगुईर जी महाराज पछी अमने बदू समझावयू अने कयो ब्रह्मचारी महाराज तमें जेम समझो छो एम अमें समझिये छिये गोपड़ा नंस्वामी तो योगी छे ये तो कई कड़ा में खेलता होय ये आपने ख्याल आवे नहीं ये आपने खबर बड़े निमाटे तमें जेम समझो छे मत्यारे मान मान इमने टक्यूने रहाद थे ही चाड़ा मत्या इमराज शा आता तो इमराज शाने गोपड़ा नंस्वाई चमतकार बतायो अने नाडी जोओ में टे आवे ये तो वैश्णा होता अने शरीर मा नाडी खेंची नकमा मुगी दिदी अने काई शरीर मा नाडी मले नी तेम लेम तो अस्टांग योग सिद कर्यो होय ने आकड़ा फावे ये आकरी शाके कर्ष्णा भगवन अस्टांग योग सिद करेलो साक्षात कर्ष्णा चे मारी भक्ती जोनिमने दर्शन देवा मेटे आवे चे तेम अने किदू के हुँतो स्वामिनान भगवन नो दास्चू सेवक्चू मारा जिवा पात्सो परोमन सोचे आवात करी हिम्राज स्वामिनान भगवा आशू ये वैष्णाव संप्रदे माती स्वामिनान संप्रदे मा आवे तो यो मोटो विरोध कोसा हिमारत प्रसाद लीने आवे येनि कदू जो प्रसाद आपो ये तो आपो पर वनने समझाए हूँ छे वातसाची समझाए ही छे फिरफार ने करूँ एक जन्मा मा बेबाप ना थाए तो आने बहुत सारस जवाब आप हिओ हिम्राज स्वाद करी तो हमें कोचो स्वामि तो एक वलभ स्वामि तो वलभ स्वामि पहला आपना जे वडवा हता ए वडवा बीजा कोई ने मानता था पंचारे वलभाचारे नी ताका जोई तो आरे वलभाचारे नो स्विकार करयो तो ते वक्ते बेबाप नत है ते आजे करूम्शू आंदो चे एकदम चम क्या कि माल या आवात्तों साची करे चे और पंचे ने तो मनाई नी कांट कि गोसाई मारा जाता पंचारे नो कोई तर्ग जवाब तो आपी शके नी प्रती जवाब तो ना आपी शके ये पंचारे प्रसंग लामबव आपड़े जानिये चे कि इधाम मा गया पछी चोकरा होए पंचे शक्राव ने नातबार करया तो गोपादन स्वामी ये अ सरोपरी महिमा येमना जीवनी अंदर पंचे नाक्यो गुडादितान स्वामी मूड़क्षा चे लबग डॉट्सो व्यक्तियो ने गुडादन स्वामी ये मोक्रला एक वार गुडादन स्वामी के दू मारे सादू नी जरूर चे मने तमे त्रन सादू आपोने गुडादन स्वामी के मारी पासे त्रनत सादू चे तमारी पासे साइट सादू चे साइट सादू करा पट तमने आपना वोपादाना वाद्गरीग अट्रणने ने गुणादितानन स्वामी वाद्गरीख आठाने गुणादितानन स्वामी समागम कर अम् Advanced Rat ऑटकरता माथु दुखी जाईए आने गुडातितानन स्वामा Ricky gosh पोटाकरता गुडातितानन स्वामी अधिक हे एवा प्रस्वंग份 गुपादानन स्वामी हेच़ए चड़े छोक्य चायए ला एमा एक प्रसंगे ओबलेलो केको कत गुणातितानन स्वामी पासे गुपादान स्वामी जुना गट गएला और बदा पार्शोदों ने गुणातन स्वामी वात करी जाओ घास कुटी गए हुचे और परवत माती डूंगर माती लिलू घास लियाओ ठाकोर्जीनी गाई हुचे लिलू घास खावाती टेवाईली जुछे माणे तम्हे तया अंगर जाओ घ्ले जिवा जताता दातरडु लईने गुपादान स्वामी जुछे तम्हे क्या जाओ गास कापा माटे केम गुणातान स्वामी करी ठाकोर्जीनी दूद माटे गाही माटे तो कि तु जो भेसला डूंगर छे ना पर वादरल बेठा छे बहु वर्साता से पल्ली जसे मडे तमे जशो नहीं एमने वाद करी इजारे के उ पाचा आवया गोपादान स्वाई कि तू एले पाचा आवया तू पाचा हो दा जो इने गुणातान स्वाई कुद आवया पाचा के मावया गोपादान स्वाई कि तू चले पाचा आवया कि तमे जाओ ठाकोर जी जे ने पो लाड़का छे एमने आ लिलो घास तमे खवडाओ गाई ने तू ए दूद छे ना ती टेवाया चे अने जाव ठाको जी ने कुरुपा जी वर्षाद नी वर्षाद ने वर्षाद ने तू तू तम पाचा हो सवन पची पढ़ से जाओ गोपादान स्वाई तो काम में ज़ता रया आलोकों बदा गया कुरुपादान स्वाई विचार करे माणो वर्षाद कें पढ़तो ने अने आलोकों ने घासनी घासडी वोली न पाचा होता जुए के में तमने कईउ तो नतु जाओ अनु कें गया के स्वामी तमे ना पादी ती पन गुणातितानन स्वामी कईउ अने गया कुपादान ने घासनी के मारुवचन तो एक जोगिच फेर जखे के गुणातितानन स्वामी फेरी कह के बिजो कोई न फेर जखे आयमने वात करी त्या अंगल आ प्रसंग वन्यो बिजो प्रसंग महिमानो एमने गिदेलो एक गरडानी अंदर, कि श्रिजी माराजे काड़ूपूर मां मंदीर कर्यू, एला महंत कर्या सरवगनानन स्वामी ने, भूजमां मंदीर भीजू कर्यू एमना वईष्णवानन, ध्वडेरा म तृजू कर्यू अधुपुतानन, चोथू कर्यू एमने वड़तालनी अंदर अ अरो वेवार तो गुणादितानन स्वामी नागरो नी उपादीमा मंदिर पुरू कर्यों मंदिर वेवार सुधार्यों आखा स्वरत निंदर सच्संग फेलावयो सादू ने धरम नियम नी अंदर वर्तावया आचारे रगुरुजी माराद ने राजी कर्या अखन कतावरता करी और एक शण पन भगवार नी मूर्तिनू विस्मर नियम थवा दिदू नाथी माटे आवास आदू आखा सच्छग नी अंदर आवा सद्गुरु कोई नाथी एक के वाचे सर्वग नाचे सर्वदक्षचे और धन्वंतरी वाइद चे अब दिवा तो गुपादान स्वाई करी भगजी माराज जे अपनी गुरु परंपरा मा आवे भगजी माराज ने गुणातितानन स्वामी पासे मोकलनारा गुपादानन स्वामी ये तो गुपादान स्वामी जोडायला था मैं एक वकत वडुदारा स्वाम द्रश्टी करो तरफ भुदारा स्वाम द्रश्टी ना होय? eleven तो श्री महाराज आख रदम बिराज मान त्यां अगल अथ्वा जुन अगड निंदर मुर्ति मान अक्षरदम गुणा दितानन स्वाम त्यां द्रश्टी होय? बिजे कोई द्रश्टी होई? नहीं अले समत ओगुणिसों ने आटनी साल मा गोपादानन स्वामी एपोते तेर दिवसना उपाज थाया उम्रेठ मा आको जे प्रसंगनों में वड़न कर्यू पची पोते उदास्ते ही गया गड़ा मा रत्वानी फोड़ की थाई तेर दिवसना उपाज थाया अले एमने ते आंगल देहे एवड़तालनी अंदर एमुक्यों ने पोते तिरोधान थाया स्वतंतर थाका अक्षर धामा पोते पदाया आब बव मोटू एमने काम कर्यू हवे आँ गोपाणान स्वामी नोँ आपड़ जीवन चरीतर सांभीड़ू तो एमा थी आपड़े बोधन पद शुलेवानों तो बोधन पद ए लेवानों कि गोपाणान स्वामी अटला बदा मोटा हता पन गुपालानन स्वामी श्रीजी मारादना दास तेने रहा जारे एमराजशानों प्रसंग बर एमने किदो कि माराजिवाद बात सोचे एमने वाद करी आप बहु मोटी वाद चे गंबे तेली मोटी प्राप्ति आपने थाए तो स्वामी सेवग भाव आपने जे उपासना चे नो भंग थाओ जोए नहीं आपना जीवन में कोई अभिमान आऊ जोए नहीं बीजीवाद प्रगट भगवान चे ओडखी एमा जोड़ाओ जोए प्रगट भगवान नू स्वरूप है एमा ओडखाओ जोए एमें गुड़ाद इतानन स्वामी नो ओडखाण आपी तो ए परंपर आखी चाली ए परंपरामा भगजी माराज, शास्थी मारा योगी जी माराज, प्रमुक स्वाई माराज आपने प्राप्त थाया एमा आपने जो जोड़ाई जहिए तो गुड़ाद इतानन स्वामी जे बथी आगल वातो करी पलान जीवनु कलतर मताडियो अले मताडिने एमने आगलनी वाद पन करवानी आती जे वासना निर्मूण थावानी वाच्चे एक उनातित संत मा जोड़ाई तो निर्मूण थावाई एवो योग गुपाद नन स्वामी बतावाई चिंधिव एले आपने चो मन करम वच्चे ने प्रमुपस्वाई माराज मा जोड़ाई जीए तो आपने एकांतिक धर्म सिध थाई आपनी वासना पन कुंठीत नी पन आपनी वासना पन निर्मूण थाई आपने भ्रमूरूप थीजिए और माराज नी सेवाना अधिकारी बनिए तो आजना दिव से आपने गुपाद नन स्वामी न आख्यान सामिल्यू माराज स्वामी प्रमूप स्वामी माराज न चरणों मा प्राटना करिये